नमस्कार, आपका हमारे न्यूज चैनल यूके 24 न्यूज में स्वागत है। थर्टी फर्स्ट पर देर रात डीजे बजाने वाले व हुड़दंग मचाने वाले हो जाए सावधान, पुलिस ने किए पुख्ता इंतजाम। थर्टी फर्स्ट का जश्न और नववर्ष के आगमन की तैयारी पूरी हो चुकी है। लोग अपने अपने तरीके से जश्न को मना रहे हैं। ऐसे में जश्न में कोई भंग ना पड़े, इसको देखते हुए पुलिस प्रशासन ने भी सभी तैयारियां पूरी कर ली हैं। एसएसपी प्रहलाद नारायण मीणा ने कहा कि थर्टी फर्स्ट और नववर्ष के मौके पर तेज आवाज में डीजे बजाना और शराब पीकर हुड़दंग करने वालों पर पुलिस की नजर रहेगी। मौसम समाचार, साल के आखिरी दिन हल्की बारिश और बर्फबारी का अंदेशा, कोहरे के कारण मैदानी जिलों में बढ़ेंगी मुश्किलें। उत्तराखंड में साल का आखिरी दिन बारिश और बर्फबारी के लिहाज से उम्मीदों भरा है। दरअसल मौसम विभाग ने आने वाले 24 घंटे के दौरान राज्य के कई क्षेत्रों में बारिश और बर्फबारी की आशंका व्यक्त की है। उधर मैदानी जिलों के लिए भी मौसम विभाग ने घना कोहरा होने के चलते एहतियात बरतने के सुझाव दिए। उत्तराखंड में दिसंबर का महीना बारिश और बर्फबारी के लिहाज से कुछ खास अच्छा नहीं रहा। ऐसे में उम्मीद की जा रही है कि महीने के अंत में कुछ जगहों पर बारिश और बर्फबारी देखने को मिल सकती है। हालांकि अब तक राज्य में अच्छी बारिश और बर्फबारी रिकॉर्ड नहीं कर पाई है, लेकिन साल के अंतिम दिन अब प्रदेशवासियों को ही नहीं बल्कि पर्यटकों को भी राज्य के ऊंचे स्थानों पर बर्फबारी का इंतजार है। हालांकि मौसम विभाग इस दिशा में कुछ अच्छे संकेत दिए हैं। मौसम वैज्ञानिकों की माने तो साल के आखिरी दिन कुछ जगहों पर बारिश और ऊंचे स्थानों पर बर्फबारी भी देखने को मिल सकती है। यानी साल के आखिरी दिन पर्यटकों के चेहरे खिल सकते हैं। मौसम विभाग की तरफ से uttarkashi, chamoli और पिथौरागढ़ में बारिश और बर्फबारी की भविष्यवाणी की गई है। इन तीन जिलों के कई क्षेत्र बारिश और बर्फबारी से प्रभावित हो सकते हैं। उधर दूसरी तरफ मैदानी जिलों की बात करें तो पिछले बहत्तर घंटे से लगातार कोहरे का सितम काफी ज्यादा बढ़ गया है। खासतौर पर उत्तराखंड के haridwar और उधम सिंह नगर जिले कई क्षेत्र घने कोहरे से प्रभावित दिख रहे हैं। मौसम विभाग की माने तो इन दोनों ही जिलों में सुबह के समय मध्यम से घना कोहरा छाए रहने की उम्मीद है। मौसम विभाग ने इन दोनों जिलों के लिए एहतियातन चेतावनी जारी की है। राजधानी dehradun की बात करें तो साल के आखिरी दिन इकतीस दिसंबर को आसमान साफ रहने की उम्मीद है। सुबह के समय कुछ जगहों पर हल्के कोहरे का असर दिख सकता है। dehradun में आज अधिकतम तापमान तेईस डिग्री सेल्सियस व न्यूनतम तापमान आठ डिग्री सेल्सियस के आसपास रहने की उम्मीद है। ऋषिकेश में फुटकर सब्जी मंडी में संदिग्ध परिस्थितियों में लगी आग, एक दर्जन दुकानें जलकर राख। शहर की फुटकर सब्जी मंडी में संदिग्ध परिस्थितियों में करीब एक दर्जन दुकानों में आग लग गई। आग लगने से सभी दुकानें जलकर राख हो गई। दमकल विभाग की टीम ने कड़ी मशक्कत के बाद आग पर काबू पाया। गनीमत रही कि आग पक्की दुकानों तक नहीं पहुंची, जिससे बड़ा हादसा होने से टल गया। आधी रात की इस घटना के बाद दुकानदारों में दहशत बनी हुई है। जानकारी के मुताबिक रात करीब एक पैंतालीस पर स्थानीय लोगों ने फुटकर सब्जी मंडी की दुकानों में आग की लपटें उठती देखी। मंजर देख तत्काल घटना की जानकारी दमकल विभाग को दी गई। सूचना मिलते ही दमकल विभाग की दो गाड़ी आग पर काबू पाने के लिए मौके पर पहुंची। करीब एक घंटे की मशक्कत के बाद दमकल विभाग के कर्मचारियों ने आग पर काबू पाया। आग कैसे लगी इसका अभी तक पता नहीं चल पाया। सूचना के आधार पर पुलिस ने मौका मुआयना किया है। घटना की जानकारी लगते ही मौके पर पहुंचे दुकानदारों में दहशत बनी हुई है।
बाघ के हमले के बाद गुस्साए ग्रामीण सड़कों पर उतरे, पुलिस ने लोगों को हिरासत में लिया। विभिन्न मांगों को लेकर ग्रामीण आज सड़कों पर उतरे, जिससे कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के ढेला झिरना पर्यटन जोन में आवाजाही बाधित हो गई। भीषण ठंड के बावजूद ग्रामीण सुबह पाँच बजे से सड़क पर डटे रहे, जिसके बाद मौके पर भारी पुलिस बल पहुँची और ग्रामीणों को हिरासत में ले लिया गया। जापानी तकनीक रोकेगी पहाड़ों पर भूस्खलन, गढ़वाल मंडल में कार्य शुरू, अधिकारियों ने स्थलीय निरीक्षण कर जाना हाल। उत्तराखंड में हर साल भूस्खलन से काफी नुकसान होता है, कई लोग बेघर हो जाते हैं तो कई लोगों की जान तक गंवानी पड़ती है। प्रदेश में भूस्खलन को रोकने के लिए उत्तराखंड वन विभाग जापान की जायका कंपनी के साथ मिलकर कार्य कर रहा है। इस योजना में जापान की तकनीक के हिसाब से कार्य किया जा रहा है। प्री वेडिंग शूटिंग के दौरान नदी के बीच में फंसे युवक युवती, एसडीआरएफ ने किया रेस्क्यू। तीर्थनगर ऋषिकेश में प्री वेडिंग शूट के लिए आए युवक युवती बीच नदी में फंस गए, जिसके बाद लोगों ने सूचना पुलिस और एसडीआरएफ को दी। सूचना पाकर मौके पर पहुँची पुलिस और एसडीआरएफ की टीम ने दोनों को रेस्क्यू की किया और नदी से सकुशल बाहर निकाला। बताया जा रहा है कि युवक युवती बेहोश हो गए थे, जिन्हें तत्काल प्राथमिक उपचार दिया गया, जिसके बाद एसडीआरएफ की टीम ने उन्हें हॉस्पिटल में भर्ती करवाया। वहीं अचानक जल स्तर बढ़ने से ये घटना घटित हुई। डिप्टी कलेक्टर मनीष बिष्ट के समर्थन में आए पीसीएस अधिकारी, शासन को लिखा पत्र, आरोपों को बताया निराधार। डिप्टी कलेक्टर मनीष बिष्ट की नियुक्त नियुक्ति का मामला इन दिनों चर्चाओं में है। बेरोजगार संघ से जुड़े बॉबी पवार ने डिप्टी कलेक्टर मनीष बिष्ट की नियुक्ति के मामले पर सवाल खड़े किए थे। अब डिप्टी कलेक्टर मनीष बिष्ट से समर्थन में उधम सिंह नगर जिले के 18 पीसीएस अधिकारी उतर गए हैं। इन सभी ने इस मामले में पत्र लिखकर आपत्ति जताई है। दरोगा भर्ती घोटाले की जाँच अंतिम चरण में पहुँची, दस अधिकारियों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने की जाँच शुरू। उत्तराखंड दरोगा भर्ती घोटाले से जल्दी पर्दा उठने वाला है, क्योंकि इस मामले में जाँच अंतिम चरण में पहुँच चुकी है। Director vigilance Uttarakhand V Murugesan ने खुद इसकी जानकारी दी है। इसके अलावा उन्होंने बताया कि कुमाऊं मंडल में दस अधिकारियों के खिलाफ आय से अधिक संपत्ति अर्जित करने की जाँच चल रही है। गदरपुर पुलिस ने किया अवैध असलाह फैक्ट्री का भंडाफोड़, एक आरोपी चढ़ा पुलिस के हत्थे, दो फरार। उत्तराखंड के गदरपुर में पुलिस को बड़ी कामयाबी मिली है। पुलिस ने अवैध असला फैक्ट्री का भांडाफोड़ किया है, जिसे बाप बेटे चला रहे थे। आरोपी आरोपी पिता पुलिस के हत्थे चढ़ गया, लेकिन आरोपी को बेटा और अन्य आरोपी मौके से फरार हो गए, जिनकी पुलिस तलाश में जुटी हुई है। अलमस्त पुल पर आठ माह बाद वाहनों की आवाजाही हुई शुरू, नए साल पर लोगों को मिली राहत। नए साल से पहले चिन्यालीसौड़ और uttarkashi सफर करने वालों लोगों के लिए राहत भरी खबर है। अलमस्त पुल पर आठ महीने बाद वाहनों की आवाजाही शुरू कर दी गई है, जिससे अब लोगों को अतिरिक्त दूरी नहीं करनी पड़ेगी। बच्चों ने अपने पिता को दी खौफनाक मौत, भाई बहनों ने दोस्त के साथ मिलकर किया बाप का मर्डर। लमगड़ा विकासखंड क्षेत्र के एक बड़ा हैरान करने वाला मामला सामने आया। यहाँ भाई बहनों ने अपने दोस्त के साथ मिलकर अपने पिता की हत्या कर दी। पुलिस ने चारों आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया है। मृतक के भाई ने ही लमगड़ा थाने में तहरीर दी थी। रुद्रपुर में तेज रफ्तार कार की वजह से हादसा, भिड़ गई ट्रैक्टर ट्रॉली और स्कूली बस, टला बड़ा एक्सीडेंट। रुद्रपुर के शिमला पस्तौर के पास एक बड़ा हादसा होते होते टल गया। यहाँ खाली स्कूटी बस और ट्रैक्टर ट्रॉली के बीच भिड़ंत हो गई। इस घटना में बस बीच सड़क पर पलट गई। हादसे में दोनों चालकों को मामूली चोटें आई हैं। उत्तराखंड में आयुष्मान योजना का 10 लाख मरीज उठा चुके हैं लाभ, चौवन लाख लोगों के बने कार्ड। उत्तराखंड में पाँच साल में 10 लाख लोग अटल आयुष्मान योजना का लाभ उठा चुके हैं। अब तक प्रदेश में चौवन लाख लोगों के अटल आयुष्मान कार्ड बन चुके हैं। इस योजना पर अभी तक उत्तराखंड सरकार उन्नीस हजार करोड़ रुपए खर्च कर चुकी है। नदी किनारे रेत में मिली अज्ञात व्यक्ति की लाश, पुलिस जांच में जुटी। भगवानपुर तहसील क्षेत्र के बुग्गावाला थाना इलाके में शनिवार को रेत के किनारे रेत में अज्ञात व्यक्ति का शव मिला है। लाश के नीचे उनतीस दिसंबर का अखबार भी मिला है, जिससे प्रतीत होता है कि लाश कल ही दबाई गई है। हालाँकि मृतक का शिनाख्त नहीं हो पाई है। नए साल से पहले अलर्ट पर सरकारी अस्पताल, डॉक्टरों की होगी तैनाती, फुल होगा दवाइयों का स्टॉक। न्यू ईयर सेलिब्रेशन को लेकर उत्तराखंड स्वास्थ्य विभाग एक्टिव हो गया है। स्वास्थ्य विभाग ने प्रदेश के सभी सरकारी अस्पतालों में दवाइयों की उपलब्धता और चिकित्सकों की तैनाती के निर्देश दिए हैं। इसके साथ ही ऑन कॉल विशेषज्ञ चिकित्सकों की तैनाती के लिए भी कहा गया है। रुड़की एसबीआई एटीएम लूट मामले में बड़ी सफलता, हरियाणा नूंह से दो आरोपी गिरफ्तार, कईयों की तलाश जारी। रुड़की में गैस गटर से एटीएम लूट मामले में हरियाणा से दो आरोपियों को गिरफ्तार किया गया है। आरोपियों को पकड़ने के लिए पुलिस को कड़ी मशक्कत करनी पड़ी। रुड़की पुलिस को चौदह दिन तक आरोपियों को पकड़ने के लिए हरियाणा में डेरा डाले रखा। चंपावत में बीजेपी नेता पर लगा दुष्कर्म का आरोप, कांग्रेस ने धामी सरकार को घेरा। चंपावत में बीजेपी नेता पर नाबालिग लड़की ने दुष्कर्म का आरोप लगाया। आरोपी नेता के खिलाफ पुलिस ने मुकदमा भी दर्ज कर लिया है। वहीं इस मामले के सामने आने के बाद कांग्रेस ने बीजेपी सरकार को घेरना शुरू कर दिया है। इस मामले को लेकर कांग्रेस की प्रदेश प्रवक्ता गरिमा ने बीजेपी सरकार के खिलाफ प्रेस वार्ता की। इंश्योरेंस का पैसा हड़पने के लिए डिप्टी जेलर ने रची बड़ी साजिश, लिखी कार चोरी की पटकथा, ऐसे खुला राज। होटल के बाहर से चोरी की गई कार मामले का भगवानपुर थाना पुलिस ने पर्दाफाश किया है। पुलिस के मुताबिक कार चोरी की घटना का मास्टरमाइंड कार स्वामी और अंबाला सेंट्रल जेल का डिप्टी जेलर यश कुमार हुड्डा है। उसने व्हीकल इंश्योरेंस हड़पने के लिए चोरी की साजिश रची थी। 6 जनवरी को haridwar आ रहे राजनाथ सिंह रामदेव के पतंजलि गुरुकुलम का करेंगे शिलान्यास। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आगामी 6 जनवरी को haridwar आ रहे हैं। haridwar में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह पतंजलि गुरुकुलम का शिलान्यास करेंगे। इस मौके पर उत्तराखंड के मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री मोहन यादव भी मौजूद रहेंगे। उत्तराखंड से संबंधित ऐसी ही खबरें पाने के लिए हमारे चैनल को लाइक व सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।